Furniture Arrangements. Physical dimension का एक बहुत अहम हिस्सा है कि क्लासरूम का जो फर्नीचर है उसकी अरेंजमेंट क्या की गई है। क्लासरूम का जो फर्नीचर है वो ऐसे होना चाहिए जिससे स्टूडेंट्स जो हैं वो क्लासरूम में कंफर्टेबल फील करें। आपके जो क्लासरूम है उसके अंदर ऐसी अरेंजमेंट करें जिसमें कंफर्टेबल चेयर्स हों, सॉफ्ट चेयर्स हों, जिनके ऊपर स्टूडेंट्स जो हैं वो कंफर्टेबली बैठ सकें। इस चीज़ का ख्याल रखें कि क्लासरूम के अंदर स्टूडेंट ने बहुत देर तक बैठना होता है, सात से आठ घंटे तक स्टूडेंट जो है वो बैठता है, इसलिए फर्नीचर का सही होना और उसकी अरेंजमेंट का दुरुस्त होना जो है वो बेहद ज़रूरी है। और इसमें ये भी बेहद बेहद ज़रूरी है कि आप अपने क्लासरूम में वैरायटी ऑफ फर्नीचर जो है उसको प्रोवाइड करें। जब हम वैरायटी की बात करते हैं तो इससे हमारी मुराद ये है कि टेबल चेयर्स तो हैं ही, डेस्क वगैरह तो हैं ही, इसके अलावा अगर कोई रीडिंग कॉर्नर्स बना दिए जाएं जहां कारपेट्स हैं, जहां पर पिलोज़ पड़े हैं, जहां कुशन्स पड़े हैं, तो स्टूडेंट जो हैं उनके पास एक वैरायटी आ जाती है और वो आराम के साथ क्लासरूम में बैठ सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है कि स्टूडेंट का जो क्लासरूम में टाइम है वो कंफर्टेबली गुजरे। उसमें फिज़िकल डायमेंशन के हमने बहुत से ऐसे हिस्से हैं जिन जिनको डिस्कस किया है। तो फिज़िकल डायमेंशन जो है उसमें जो फर्नीचर अरेंजमेंट है और कंफर्ट फर्नीचर का है, ये बहुत अहम जुज़ है। इसके अलावा रिसर्च इस चीज़ को सपोर्ट करती है और इस चीज़ की तरफ राय देती है कि हम ये समझ ये सम, ना समझें कि जो फर्नीचर है उसका कोई एक स्टाइल का होना जो है वो टीचिंग एंड लर्निंग को बेहतर करता है। ये एक मिथ है। हम इस चीज़ का हमें ख्याल करना चाहिए कि स्टूडेंट्स जब वो फर्नीचर इस्तेमाल कर रहे हैं उनका पोस्चर क्या है, वो वहाँ कितने घंटे बैठ रहे हैं, फर्नीचर सख्त या नरम कितना है, ये सब चीज़ें जो हैं ये towards successful teaching and learning जो हैं वो जाती हैं। And teacher must ensure that there is a comfort level in the classroom while students use furniture. Research जो है वो इस चीज़ को भी सपोर्ट करती है कि अगर आप 75% अपना बॉडी वेट जो है वो एक सख्त कुर्सी के ऊपर बैठकर गुजारते हैं तो उससे आपके जिस्म के जो अज़ा हैं वो थक जाते हैं, आपकी टांगें जो हैं वो डिस्कम्फर्ट का शिकार हो जाती हैं, क्रैम्प्स पड़ने का ख़तरा होता है और स्टूडेंट जो है फिर मूवमेंट करता रहता है और मूवमेंट से डिस्टर्बेंस होती है। तो इस चीज़ को का ख़ास ख्याल रखें कि जो फर्नीचर है वो इतना सख्त ना हो कि स्टूडेंट जो है वो डिस्कम्फर्ट का शिकार हो जाए। कंफर्टेबल फर्नीचर की जो प्रोविज़न है ये स्कूल की ज़िम्मेदारी है और ये एज के ऊपर भी डिपेंड करती है।
बच्चा जो है अगर वो छोटा है तो कैसा फर्नीचर इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत से क्लासरूम्स में देखा गया है कि कुर्सियों का साइज़ इतना बड़ा है कि जो छोटे बच्चे हैं क्लासरूम में उनकी टांगें ज़मीन तक नहीं पहुंचती, उनके पाँव ज़मीन पे नहीं लगते, जिसकी वजह से उनको टांगों में मुस्तकिल दर्द रहता है। इसी तरह जो बड़ी एज के स्टूडेंट्स हैं, जो मिडिल स्कूल, हाई स्कूल या इवन कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए भी जब आप सिलेक्शन ऑफ फर्नीचर करते हैं तो उनकी एज और उनका जो साइज़ और कद है, इन सब का जो है इस आप ख्याल रखें और ये देखें कि ये सब चीज़ें जो हैं वो कंफर्टेबल लेवल की हों। Only then a student will be able to enjoy teaching and learning in the classroom. Posture जो है वो बहुत अहम है और रिसर्च इस चीज़ को सपोर्ट कर रही है कि स्टूडेंट जो है उसकी लर्निंग जो है, उसकी जो सक्सेसफुल लर्निंग है, it depends largely on how he or she sits in the classroom. That is very, very important. So please ensure that the arrangement of the furniture is such in the classroom that provides a source of comfort to the student and not discomfort. आमतौर पर स्टूडेंट्स जो हैं वो मैनेजमेंट प्रॉब्लम्स जो हैं वो क्रिएट कर देते हैं because they feel frustrated sitting upright in one posture on one single chair for the entire day. That is just not possible. इसीलिए स्टूडेंट्स जो हैं जब थक जाते हैं एक पोस्चर में बैठे बैठे तो वो फिर खड़े होकर रोज़ में चलते हैं और बाज़ औक़ात वो दूसरे स्टूडेंट्स को डिस्टर्ब करते हैं। वो मजबूर होते हैं, वो गैर इरादी तौर पर ऐसा काम जो है वो कर रहे होते हैं क्योंकि इस कदर वो डिस्कम्फर्ट होता है कि वो उनके लिए चलना लाजिम हो जाता है। So please ensure that such things are taken care of in the classroom so that successful teaching and learning can go on and you face less of management issues in the classroom.